जैसा कि हम सब को पता है कि OnPassive का माइग्रेशन AWS यानि एमा जोन बेव सर्विस के द्वारा किया जा रहा है और इस टॉपिक पर मैं पहले ही कई वीडियो बना चुका हूँ जिसे देखने के बाद एक बेक्ती दोरा यह मैसेज किया गया कि OnPassive एमा जोन का फिरी ट्रायल सर्विस का इस्तेमाल कर रहा है यानि एमा जोन फिरी ट्रायल सर्विस का इस्तेमाल करके OnPassive अपने वेव साइट का माइग्रेशन कर रहा है यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि जिस तरह से on passive का o connect एक paid wave solution है लेकिन o connect को फिरी में इस्तिमाल करने के लिए नए user को 14 दिनों के लिए trial के रूप में दिया जाता था यानि नए user o connect को फिरी trial के रूप में 14 दिनों तक फिरी में इस्तिमाल कर सकते हैं उसी तरह से AWS भी अपने नए user को फिरी में इस्तिमाल करने के लिए कुछ service देता है लेकिन फिरी में इस्तिमाल करने वाला वह service limit होता है unlimited नहीं होता है तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या on passive सही में AWS का free trial service का इस्तिमाल करके अपने website का migration कर रहा है या कितना संभव है आज के इस वीडियो में हम इसी टौपी के उपर बात करने वाले हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मंटन सर्मा तो सबसे पहले इसके बारे में मैं आपको यह बताना चाहूँगा खासकर उस वेक्ति को जिहोंने message करके यह बताया है कि on passive इतनी बड़ी IT company है और on passive में 14 लाग से अधिक founder जुड़े हुए है और on passive के बारे में यदि कोई बेक्ति इस तरह की जानकारी देता है तो कोई भी मुर्फ बेक्ति इस पर भरोसा नहीं करेगा और जहां तक बात है on passive द्वारा Amazon wave service का free trial इस्तिमाल करने का तो यह संभव ही नहीं है कि इतने सारे data को कोई भी company free में migrate करने का service देगा नहीं जब आप AWS a portal पर आएंगे तो यहाँ पर create trial category का option देखेगा और जब आप इस option पर click करेंगे तो यहाँ पर नीचे में migration का option देखेगा और इस पर जब आप click करेंगे तो click करने के पर यहाँ पर free trial offer detail का option दिखाई देगा और इसमें free में दिये जाने वाले services का detail दिखाई दे रहा है जिसे जब आप scroll करेंगे तो यह कुछ हितने सारे services free में दिये जा रहे हैं AWS के द्वारा यहाँ पर लिखा हुआ है always free नीचे में है always free 1000 application per account unlimited track unlimited number of application as days migrate नीचे में है always free migration and unlimited no charge for up to 90 days per server इसके अलावे जब आप फुरा और नीचे की और scroll करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है always free 750 hours of Amazon DMS signal और नीचे में लिखा हुआ है 50 GB of include general purpose SSD storage इसका मतलब यहाँ है कि Amazon wave service के द्वारा जो free trial के रूप में service दिया जा रहा है उस service को आप सिर्फ सिखने के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं उस service से किसी website का migration नहीं हो पाएगा और onpassive इतनी बड़ी company है तो यह संभव ही नहीं है कि onpassive द्वारा AWS Amazon wave service का free trial इस्तिमाल करके website का migration किया जा रहा है उमीद करता हूँ इस वीडियो में दी गए जानकारी को आप अच्छी तरह से समझ गये होंगे इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कोमेंट में पूछ सकते हैं